जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका gk gs wala में। पहली बात दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं या नए विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों, ताकि अगले सेमेस्टर में भी आप हमसे जुड़े रहें। दोस्तों आज हम कवर करने वाले हैं B A 4th semester minor subject है, एग्जाम 2023, ये सभी को देना है। पेपर का नाम क्या है? Disaster management mechanism in India, ठीक है। पेपर कोड क्या है? DSS 200, ठीक है। सभी बहुविकल्पी प्रश्न है दोस्तों, 40 इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सभी क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। इसमें पहला प्रश्न कह रहा है दोस्तों, जब भारी वर्षा के कारण नदियों का जल अपने तटबंध को तोड़कर बहुत बड़े क्षेत्र में फैल जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे बाढ़ कहते हैं दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी सही है। जब भारी वर्षा के कारण नदियों का जल अपने तटबंध को तोड़कर बहुत बड़े क्षेत्र में फैल जाती है तो उसे बाढ़ कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 2 कह रहा है दोस्तों, बाढ़ किसके कारण आती है? तो बाढ़ अतिवृष्टि के कारण आती है, ठीक है। याद रखिए, बाढ़ किसके कारण आती है? अतिवृष्टि के कारण। प्रश्न नंबर 2 कह रहा है दोस्तों, सॉरी प्रश्न नंबर 3 कह रहा है, सूखा किसके कारण होता है? तो सूखा अनावृष्टि के कारण होता है। सूखा किसके कारण होता है दोस्तों? अनावृष्टि के कारण, ठीक है। प्रश्न नंबर 4 है दोस्तों, 4 करोड़ हेक्टेयर को बाढ़ क्षेत्र प्रभावित क्षेत्र कहा जाता है या माना जाता है। 4 करोड़ हेक्टेयर क्षेत्र को बाढ़ प्रभावित क्षेत्र कहाँ माना जाता है? तो इंडिया में माना जाता है दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 5 कह रहा है, नदियों में वर्षा ऋतु रेन सीजन में क्या बहकर आते हैं? तो रेन सीजन में अवसाद बहकर आते हैं, ठीक है। नदियों में वर्षा ऋतु में क्या बहकर आते हैं? अवसाद, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 6 कह रहा है दोस्तों, किसके कारण वर्षा जल तेजी से बहने लगता है? तो दोनों के कारण, ठीक है। वन विनाश के कारण, यानी पेड़ पौधे के काटने से मिट्टियों का क्षरण होता है, ठीक है। चारगाहों के विनाश के कारण, यानी दोनों के कारण वर्षा जल में तेजी से बहने लगता है, ठीक है। प्रश्न नंबर 7 कह रहा है दोस्तों, भारत में बाढ़ प्रभावित क्षेत्र किस पर निर्भर हैं? तो भारत में बाढ़ क्षेत्र प्रभावित वर्षा की वितरण पर निर्भर रहते हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर 8 कह रहा है दोस्तों, बिहार का शोक कौन सी नदी को कहा जाता है? तो बिहार का शोक कोसी नदी को कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर 9 कह रहा है, बंगाल का शोक कौन सी नदी को कहा जाता है? तो बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 10 कह रहा है दोस्तों, देश के उत्तरी पूर्वी भाग में कौन सी नदी है? तो देश के उत्तरी पूर्वी भाग में ब्रह्मपुत्र नदी है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 11 है दोस्तों, चंबल, सोन, बेतवा व दामोदर नदियां भारत में कौन से भाग में वर्षा का जल ले जाती हैं? तो ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, मध्य भारत में ले जाती हैं। चंबल, सोन, बेतवा व दामोदर नदियां भारत के मध्य सॉरी भारत में मध्य भारत में ले जाती हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर बारह कह रहा है दोस्तों, प्रायद्वीपीय भारत में कौन सी नदियों के तटीय क्षेत्र में बाढ़ अधिक आते हैं? प्रायद्वीपीय भारत में कौन सी नदियों के तटीय क्षेत्र में अधिक बाढ़ आते हैं? तो सभी नदियों में, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी सभी में बाढ़ अधिक आते हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर तेरह कह रहा है दोस्तों, राष्ट्रीय बाढ़ नियंत्रण योजना कब शुरू की गई? राष्ट्रीय बाढ़ नियंत्रण योजना उन्नीस सौ चौवन में शुरू की गई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, राष्ट्रीय बाढ़ नियंत्रण योजना उन्नीस सौ चौवन। ठीक है, प्रश्न नंबर चौदह है दोस्तों, सूखा एक है, तो सूखा एक प्राकृतिक आपदा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह है, सबसे अधिक सूखा कहाँ पड़ता है? तो सबसे अधिक सूखा राजस्थान व गुजरात में पड़ता है। प्रश्न नंबर सोलह है दोस्तों, सूखे का प्रमुख कारण है, तो सूखे का प्रमुख कारण अपर्याप्त अनिश्चित वर्षा है। ठीक है, कभी बारिश होती है, कभी नहीं होती है, कभी समय से होती है, कभी समय से नहीं होती है, इसी के कारण दोस्तों सूखा पड़ता है। ठीक है, प्रश्न नंबर सत्रह है, भारत के कुछ राज्यों में सूखा सफाई आपदा किस राज्य में है? तो ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, दोनों में, राजस्थान और गुजरात में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर अट्ठारह है, भारत के सिंचाई विभाग ने सूखा क्षेत्र को कितने भागों में बांटा है? भारत के सिंचाई विभाग ने सूखा क्षेत्र को कितने भागों में बांटा है? तो दो भागों में बांटा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर उन्नीस है दोस्तों, यदि वर्षा कम हुई है, अनाज ना हुआ हो, चारा भी न हो, वहाँ पीने के लिए पानी भी उपलब्ध ना हो, तो उसे कौन सा काल कहते हैं? तो उसे त्रिकाल कहते हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा इसे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। प्रश्न नंबर बीस है, छप्पन का अकाल कब पड़ा था? तो छप्पन का अकाल उन्नीस सौ छप्पन में पड़ा था। ठीक है, इसमें दोस्तों कुछ व्याख्या दिया गया है। विक्रम संवत उन्नीस सौ छप्पन को त्रिकाल जैसी सूखा पड़ा था, जिसे छप्पन का अकाल भी कहते हैं। अब तक का सबसे भीषण अकाल माना जाता है, जो उन्नीस सौ छप्पन में पड़ा था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर इक्कीस है, सूखा व संकट के समय प्रबंध का दायित्व है। तो सूखा व संकट के समय प्रबंध का दायित्व सरकारी व सामाजिक स्तर पर भी होता है और व्यक्तिगत स्तर पर भी, यानी ऑप्शन नंबर सी सही है, दोनों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर बाईस कह रहा है दोस्तों, अकाल की विभीषिका को कम करने के लिए कौन सा जल बहुत बड़ी सहायता कर सकता है? तो भूमिगत जल, अंडर वाटर जल बहुत बड़ी भूमिका निभा सकता है। ठीक है, अकाल की स्थिति में।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर तेईस कह रहा है, जिन चक्रवातों को भारत में समुद्री तूफान के नाम से जाना जाता है वह है, तो वह उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्या कह रहा है, जिन चक्रवातों को भारत में समुद्री तूफान के नाम से जाना जाता है उन्हें उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहते हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर चौबीस है दोस्तों, कौन सा तूफान तेजी गति के होने पर कम समय में तटीय क्षेत्रों में अधिक तबाही मचा देता है? तो समुद्री तूफान तटीय क्षेत्रों में अधिक तबाही मचाता है दोस्तों। प्रश्न नंबर पच्चीस है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंध संस्थान एन आई डी एम की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा दोस्तों, चौदह अगस्त दो हज़ार चार को राष्ट्रीय आपदा प्रबंध संस्थान एन आई डी एम की स्थापना हुई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर छब्बीस है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंध संस्थान किस शहर में स्थित है? राष्ट्रीय आपदा प्रबंध संस्थान किस शहर में स्थित है? तो नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर सत्ताईस है दोस्तों, भूकंप की कौन सी तरंग पृथ्वी की सतह पर रोलिंग प्रभाव उत्पन्न करती है? तो भूकंप की कौन सी तरंग पृथ्वी की सतह पर रोलिंग प्रभाव उत्पन्न करती है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो एस लहरें, ठीक है, एस लहरें भूकंप की वह तरंग होती हैं जो पृथ्वी के सतह पर रोलिंग प्रभाव उत्पन्न करती हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर अट्ठाईस है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा जंगल की आग के खतरे को सामान्य कारक है? सॉरी, निम्नलिखित में से कौन सा जंगल की आग के खतरों के सामान्य कारक हैं? तो याद रखिएगा, ज्वालामुखी के विस्फोट, एल नीनो, ज्वालामुखी बिजली और गड़गड़ाहट, ऊपर के सभी, यानी ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों, ये सभी सही है। ठीक है, प्रश्न नंबर उनतीस है, भारत का कुल चक्रवात संभावित क्षेत्र कितना है? तो कुल आठ परसेंट है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत का कुल चक्रवात संभावित क्षेत्र कितना है? आठ परसेंट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर तीस है, बाढ़ परिवर्तनशीलता को मापने के लिए किस विधि का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है? तो एफ एफ एम आई, ठीक है, एफ एफ एम आई का उपयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर इकतीस है दोस्तों, डिजास्टर रिकवरी प्रक्रिया में कितने चरण होते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो कुल पाँच चरण होते हैं। प्रश्न नंबर बत्तीस कह रहा है दोस्तों, तट के साथ सुनामी का पता लगाने के लिए जो तटीय ज्वार गेज को कि डैश किलोमीटर दूर रखा जाता है। तो याद रखिएगा पचास किलोमीटर दूर रखा जाता है तट का सुनामी पता लगाने के लिए। ठीक है, तटीय ज्वार गेज को कितने किलोमीटर पे रखा जाता है? पचास किलोमीटर पे।
प्रश्न नंबर थर्टी थ्री है, कितने भिन्न प्रकार के कार्यों को आपदा प्रबंधन के भाग के रूप में परिभाषित किया है? तो छह प्रकार के, ठीक है, छह प्रकार के कार्यों को आपदा प्रबंधन के भाग के रूप में परिभाषित किया गया है। प्रश्न नंबर चौंतीस है दोस्तों, प्राकृतिक आपदा न्यूनीकरण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो तेरह अक्टूबर को प्राकृतिक आपदा न्यूनीकरण दिवस मनाया जाता है। ये आएगा जरूर, इसे लिख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर पैंतीस है, अंतर्राष्ट्रीय सुनामी सूचना केंद्र कहाँ स्थित है? यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लिख लीजिएगा। पैंतीस का ऑप्शन नंबर ए सही होगा दोस्तों, होनोलुलु में। अंतर्राष्ट्रीय सुनामी सूचना केंद्र कहाँ स्थित है? होनोलुलु, ठीक है। प्रश्न नंबर छत्तीस है दोस्तों, I S D R का सही फुल फॉर्म चुने। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही है, आपदा न्यूनीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय रणनीति। इसका फुल फॉर्म यही है, आपदा न्यूनीकरण के लिए अंतर्राष्ट्रीय रणनीति। प्रश्न नंबर सैंतीस है दोस्तों, ज्वालामुखियों के ज़मीनी ढलान और आकार में होने वाले सूक्ष्म परिवर्तन को ट्रैक करने के लिए किन उपकरणों का उपयोग किया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो टिल्ट मीटर का उपयोग किया जाता है। ज्वालामुखियों के ज़मीनी ढलान और आकार में होने वाले सूक्ष्म परिवर्तन को ट्रैक करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? टिल्ट मीटर का, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत की पहली आपदा प्रबंध योजना किसने जारी की? तो ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों, नरेंद्र मोदी ने। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत में पहली आपदा प्रबंध योजना किसने जारी की थी? नरेंद्र मोदी। इसे लिख लीजिएगा जरूर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर उनतालीस है दोस्तों, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग I am D के अनुसार किस गति से हवा चलने पर किसी किस तूफान किस तूफान को साइक्लोन के रूप में वर्गीकृत किया जाता है? तो 220 किलोमीटर के ऊपर से जब हवा बहती है दोस्तों तो उसे सुपर साइक्लोन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। प्रश्न नंबर चालीस है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो बुझाना एक प्राकृतिक आपदा नहीं है, ठीक है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों को व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करिएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है। ये सिलेबस में नहीं है, इसे अलग से पढ़ना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। ये पहली क्लास है, और भी क्लासें मैं इसके लाऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि अगले सेमेस्टर में भी आप हमसे जुड़े रहें। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।